हमारे साथ में केंद्रीय मंत्री और RPI अध्यक्ष ramdas athawale जी हैं। अठावले जी, इस बार क्योंकि 2014 और 19 में पूरी मेजॉरिटी में आई बीजेपी, इसके अलावा आप लोगों ने अच्छी तरीके से सरकार भी चलाया, आप भी उसका हिस्सा हैं। इस बार स्थिति जो बनी है उसके पीछे क्या मानते हैं और खास करके महाराष्ट्र में?
मुझे लगता है कि महाराष्ट्र में कारण तो एक है कि भाई संविधान बदलेगी, इसी तरह का बहुत बड़ा प्रचार किया गया। और दूसरा ये है कि भाई 400 पार का जो नारा है, तो नारा तो माननीय नरेंद्र मोदी ने इसलिए दिया था, लोकतंत्र में हर एक पार्टी को ज़्यादा सीट जीतने का अधिकार है। और मोदी जी को पूरा विश्वास था कि दस सालों में जो हमने काम किया है, तो जिस तरह अगर पाँच साल में काम करने के बाद तीन सौ तीन सीटें मिली थी, और ये पाँच साल में लगातार महिला आरक्षण बिल है और थ्री सेवेंटी आर्टिकल हटाने का निर्णय हो, टेन परसेंट आरक्षण इकोनॉमिकल सेक्शन को हो, अस्सी करोड़ लोगों को फ्री में अनाज देने का निर्णय हो, और रोड का अच्छा डेवलपमेंट हो, एयरपोर्ट का अच्छा डेवलपमेंट हो, उससे रोजगार को बढ़ोतरी मिली थी। मुद्रा योजना के 46 करोड़ लोगों को लोन मिला था और उन लोगों ने अपने अपने उद्योग डाले थे। और 10 लाख लोगों को मतलब केंद्र सरकार की नौकरियां एक साल में देने का निर्णय हुआ और वो नौकरियां दी भी।
सर, इतने तमाम चीजें वादे पूरे किए गए, चूक कहाँ आप मानते हैं?
नहीं नहीं नहीं, मतलब वो तो इसीलिए वो हमको अधिकार है कि वो हम ज़्यादा इतने अगर तीन सौ तो तीन सीटें हमारी थी और NDA की कम से कम तीन सौ तीस पैंतीस सीटें थी, तो साठ पैंसठ सीटें इस वक्त बढ़ सकती है। इसीलिए मोदी जी ने ये भूमिका रखी थी कि भाई हमको चार सौ तक सीटें मिल सकती है, चार सौ पार हम सीटें कर सकते हैं, लेकिन उसका मिसयूज अपोजिशन ने किया और इनको क्यों चार सौ सीट चाहिए, तो ये संविधान बदलेगी, इसी तरह की अफवाहें फैलाने का काम हुआ।
उसका मतलब प्रतिकूल असर हो गया।
हाँ मतलब हाँ, तो इसीलिए तो लोकतंत्र में जिस तरह अपोजिशन वाले बोल रहे थे हमारी टू नाइन्टी फाइव सीट आएगी, तुम बोल रहे थे टू नाइन्टी फाइव आएगी, हम बोल रहे थे चार सौ तक आएगी। हमको विश्वास था कि भाई इतनी सीटें आएगी, लेकिन जरूर इसका हम आत्मपरीक्षण करेंगे कि भाई इतना काम करने के बावजूद भी क्यों इतनी कम सीटें हमको मिली है।
अच्छा सब, NDA थ्री में अब क्योंकि शपथ ग्रहण समारोह की भी तैयारियां भी चल रही हैं, मुलाकात भी हो गई है, तो NDA थ्री में RPI की भूमिका क्या रहेगी सरकार में?
RPI भूमिका ये रहेगी कि भाई मैं अकेला राज्यसभा में हूँ और मेरी पार्टी का पूरा देश भर में माननीय नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व को पूरा सपोर्ट है। और मेरी पार्टी महाराष्ट्र से आती है, लेकिन मेरी पार्टी हर राज्य में है, मेरी पार्टी का यूनिट हर राज्य में है, मेरी पार्टी छोटी पार्टी है। अभी मेरा एक <clears throat> कैंडिडेट मतलब मणिपुर से लड़ा है और उसको एक लाख पैंतीस हज़ार वोट मिला है और वहाँ टोटल वोटों में से साढ़े सत्रह परसेंट वोट उनको मिला है।
हम्म। हम्म।
तो नॉर्थ ईस्ट में हर राज्य में मेरी पार्टी काम करती है, छोटे रूप में है।
हम्म।
और अभी नागालैंड में मेरे पार्टी के दो एमएलए चुनकर आए अपने बलबूते पर। तो मेरी पार्टी की भूमिका ये है कि देश भर के जो भी हमारे वर्कर है ये NDA के साथ रहेंगे और इस पाँच सालों में जो भी नरेंद्र मोदी जी निर्णय लेने वाले हैं उसको पूरा हमारा सपोर्ट रहेगा। और जिस तरह अभी चंद्रबाबू नायडू जी है, नीतीश कुमार जी है, इनको ज़्यादा महत्व आया है, बात सही है, लेकिन वो हमारे साथ रहेंगे। जो अपोजिशन वाले बोल रहे हैं कि भाई नीतीश कुमार जी हमारे पास आएंगे, चंद्रबाबू नायडू हमारे पास आएंगे, लेकिन NDA फर्स्ट में चंद्रबाबू नायडू जी माननीय अटल बिहारी वाजपेयी के साथ थे और नीतीश कुमार जी भी मतलब NDA के साथ थे, जॉर्ज फर्नांडिस थे, शरद यादव थे, ममता बनर्जी थी, डीएमके थे, नवीन पटनायक थे, इतने सारे लोग मतलब जो पहले NDA बनी थी उसमें थे। तो अभी हमको कोई चिंता नहीं है, हमारा क्लियर बहुमत है और भविष्य में ऐसा भी हो सकता है कि कुछ एक दो पार्टी हमारे साथ आ सकती है, मतलब इंडिया आघाड़ी को छोड़कर हमारे साथ आ सकती है।
सर, अ, सर क्योंकि टीडीपी और जेडीयू बड़े दल इस बार उभरे हैं, उनकी ज़्यादा सीटें आई हैं घटक दल में, RPI क्या मानते हैं कि कैबिनेट में हिस्सेदार होगी इस बार में?
हाँ, तो मतलब रिपब्लिकन पार्टी को कैबिनेट में हिस्सा मिलना चाहिए। जिस तरह मैंने एक सीट मांगी थी शिरडी की, लेकिन वो भी सीट मुझे नहीं मिली थी।
हम्म।
मेरी राज्यसभा 2020 तक है, तो मेरी राज्यसभा तो ऑटोमेटिकली कंटिन्यू हो जाएगी, लेकिन मंत्रिमंडल में ज़रूर हमको स्थान मिलेगा।
हाँ। हम्म। अच्छा।
लेकिन हमारे समाज की मांग ये है कि बाबा साहब अंबेडकर जी के बाद RPI को पहली बार मंत्री पद मिला था, लेकिन वो राज्य मंत्री पद मिला था और मैंने इतना इलेक्शन में सेक्रीफाइस किया है।
हाँ। हम्म।
मोदी साहब की सही सभी सभाएं मैंने अटेंड की है, महाराष्ट्र में हर जगह पर मैं जाकर आया हूँ और पूरे देश भर के कम से कम 20 राज्यों में मैं जाकर आया हूँ और वहाँ के मेरे कार्यकर्ताओं को मैंने NDA को सपोर्ट करने के लिए बोलकर मैं उधर आया था।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो इसीलिए इस वक्त मेरी मांग है कि हमको क्या कैबिनेट मंत्री पद मिलना चाहिए।
हम्म। अच्छा।
मुझे, मैं 8 साल से एम ओ एस हूँ, मैं राज्य मंत्री हूँ और इस वक्त मुझे लगता है कि कैबिनेट मंत्री पद अगर RPI को मिलता है तो मुझे लगता है कि देश भर में बीजेपी को, NDA को उसका और भी ज़्यादा फायदा हो सकता है।
हम्म। मतलब कैबिनेट मंत्री में कोई खास मंत्रालय?
नहीं, मंत्रालय तो अभी ऐसा बोलने से तो होगा नहीं, जो भी मंत्रालय देगी।
नहीं, फिर भी कोई मतलब एक पसंद जिसमें, जिस सेक्टर में आप काम करना चाहें।
नहीं नहीं, काम करे जो कोई भी मंत्रालय है, अभी सोशल जस्टिस भी है जिसमें मैं एम ओ एस के रूप में काम कर रहा हूँ। दूसरा लेबर मिनिस्ट्री भी है जहाँ बाबा साहब अंबेडकर जी ने लेबर मिनिस्टर के नाते बहुत सारे निर्णय लिए थे।
तो ऐसे दो तीन या दूसरा एक छोटा मंत्रालय अपना माइनॉरिटी का मंत्रालय भी है, जो भी मंत्रालय उसे देना चाहेंगे जो मोदी।
लेकिन मतलब कैबिनेट हो।
हाँ, लेकिन हाँ, कैबिनेट मंत्री पद अगर मिलेगा तो उसका फायदा NDA को होगा, इसीलिए हमारी मांग है।
हाँ।
और जब मुझे शिरडी सीट नहीं दी थी तो माननीय devendra fadnavis जी ने भी आश्वासन दिया था कि वो भी मतलब कैबिनेट मंत्री पद के लिए प्रयत्न करेंगे और इसी तरह जरूर मुझे पूरा विश्वास है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और कल यहाँ माननीय devendra fadnavis जी आ रहे हैं, उनके साथ मेरी मुलाकात भी होने वाली है, तो उसमें जरूर मैं उसके बारे में चर्चा करने वाला हूं और मुझे पूरा विश्वास है कि इस वक्त मेरा विचार कैबिनेट के लिए हो सकता है।
हम्म। हम्म। अच्छा, एक सवाल और आखिरी, क्या रिजल्ट आने के बाद आपकी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से बात हुई है इन तमाम चीज़ों को लेकर?
ऐसी डायरेक्ट तो बात नहीं हुई है, लेकिन अभी जब हमारी मंत्रिपरिषद की मीटिंग हुई थी उसमें तो उनकी मुलाकात हुई थी, ऐसी तो बात नहीं हुई है।
हम्म।
लेकिन जो भी है, नरेंद्र मोदी जी ने जनता का जो भी मैंडेट है वो मान्य कर दिया है और जनता ने NDA को मतलब सरकार बनाने का न्योता या सरकार बनाने का अधिकार दे दिया है।
हम्म। हम्म।
तो इसी तरह बीजेपी की सीट थोड़ी कम आई, बात सही है, लेकिन NDA BJP की 282 सीटें 303 सीट होने के बावजूद भी दोनों टाइम पर सरकार बीजेपी की नहीं बोलती थी, NDA की सरकार बोलती थी।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो इसी तरह अभी भी NDA की सरकार है, कुछ सीटें कम आई है, बात सही है, लेकिन और भी हम अच्छा काम करेंगे, इसका थोड़ा थिंकिंग करेंगे और आने वाले 2029 के चुनाव में और भी हमारी ज़्यादा सीटें कैसी बढ़ेगी इसका विचार हम करेंगे।
ठीक, धन्यवाद, धन्यवाद हमसे बात करने के लिए।